विज्ञान से जुड़ी नवीनतम वीडियो को देखने के लिए चैनल की सदस्यता लेना ना भूलें और विज्ञान से संबंधित सभी वीडियो पर जानकारी लेने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
नमस्कार, स्वागत है आपका India Science चैनल के इस खास कार्यक्रम में जिसका नाम है कोरोना को हराना है। आजकल हर कोई बात कर रहा है कि कोरोना की तीसरी लहर कब आएगी और ये कितनी खतरनाक होगी और इसको लेकर तरह-तरह के कयास भी लगाए जा रहे हैं, लेकिन क्या इसको पता करने का कोई वैज्ञानिक तरीका है? आज हमारे साथ मौजूद है IIT Kanpur के प्रोफेसर Manindra Agrawal जी। मणिंद्र जी ने दो और वैज्ञानिकों के साथ मिलकर के एक सूत्र मॉडल की रचना की थी और पिछले साल भी जो कोरोना की लहर है उसका अनुमान लगाया था। मणिंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद, नमस्कार।
मणिंद्र जी, मैं सबसे पहले यही पूछना चाह रहा हूं, जो आजकल हर कोई जानना चाह रहा है कि जो कोरोना की तीसरी लहर है, क्या इसको लेकर के अभी किसी तरह का कोई अनुमान अब लगाया जा सकता है और अगर हाँ तो वो क्या हो सकता है?
जी आ, हमारा मॉडल सूत्र मॉडल जो है वो आ, जो मैथमेटिकल इक्वेशंस पे आधारित है और उसमें जो नए रोज के इन्फेक्शंस आते हैं वो इनपुट जाता है और मॉडल उससे निकाल के बताता है कि आगे ट्रेजेक्टरी कैसे हो सकती है। लेकिन जब हम तीसरी लहर की बात करते हैं तो हम कई महीने भविष्य की बात कर रहे हैं और इस पीरियड में कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमें पूरी तरीके से अंदाज लगाना मुश्किल है कि क्या हो सकता है या क्या नहीं हो सकता। कुछ चीज़ों का हम अंदाज लगा सकते हैं, जैसे कि हमें लगभग मालूम है कि वैक्सीनेशन किस रफ्तार से हो रहा है देश में, मई में कितनी वैक्सीन लगे, जून में कितनी वैक्सीन लगे, जुलाई, अगस्त, सितंबर, इन महीनों में गवर्नमेंट के प्रोजेक्शंस हमें मालूम है कि लगभग इतनी वैक्सीन्स लग पाएंगी। तो वैक्सीन का एक प्रभाव पड़ता है कि जैसे जैसे लोगों को वैक्सीनेशन हो रहा है वो इम्यून होते जा रहे हैं। इसी प्रकार से जो पहले लोग इन्फेक्टेड थे, जैसे दूसरी लहर में इन्फेक्ट हुए, पहली लहर में इन्फेक्ट हुए, उनके शरीर में एंटीबॉडीज बन गई, ये भी स्टडीज़ में निकल के आया है कि वो सब लोगों में एंटीबॉडीज़ देर तक नहीं चलती। आ, कुछ प्रतिशत उनमें से लोग ऐसे होते हैं जिनमें एंटीबॉडीज़ ख़त्म हो जाती हैं, वो फिर से इन्फेक्शन के संभावना उनमें हो जाती है। तो उसका भी अंदाज हम लगा सकते हैं स्टडीज़ के द्वारा। लेकिन आ, अगर कोई नया म्यूटेंट आता है तो कितना अधिक इन्फेक्शस होगा, कब आएगा, इसका अंदाज कोई नहीं लगा सकता। हम ये कह सकते हैं कि शायद आ सकता है या नहीं आ सकता, केवल अनुमान कर सकते हैं। इसी प्रकार से लोग जो हैं, अभी लॉकडाउन कुछ है, रिस्ट्रिक्शंस हैं लोगों के मूवमेंट में, तो जब ये हट जाएगा तो क्या लोगों का भी बर्ताव होगा, क्या वो पूरी सावधानी बरतना छोड़ देंगे, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जैसे पहले होता था उस तरीके से करेंगे, और यदि करेंगे तो कब करेंगे, तो ये भी एक अनुमान लगा सकते हैं, इसमें कोई सर्टेनिटी के साथ हम कह नहीं सकते। तो हमने जो अभी काफ़ी लंबी एक एक्सरसाइज करी जिसमें कि ये सारे फैक्टर्स हमने शामिल किए, वैक्सीनेशन, लॉस ऑफ इम्यूनिटी, और तीन सिनेरियो बनाए उसके। पहला सिनेरियो था जो कि थोड़ा ऑप्टिमिस्टिक है, जो मान के चलता है कि नया वेरिएंट नहीं आएगा, नया म्यूटेंट नहीं आएगा, जो अभी डेल्टा, Delta Plus चल रहे हैं वही रहेंगे। और उसमें यह भी माना कि अगस्त तक लोग पूरी सावधानी बरतना छोड़ देंगे और बिल्कुल जैसे पहले मार्च में इस या फरवरी में इस साल थे वैसे ही हो जाएगा। दूसरा सिनेरियो में वैक्सीनेशन को का इफेक्ट थोड़ा कम माना गया, और तीसरे सिनेरियो में हमने ये भी मान लिया कि अगस्त तक नया म्यूटेंट आ जाएगा जो कि 25% अधिक तेजी से फैलने वाला होगा डेल्टा या Delta Plus के बजाय। तो ये तीनों सिनेरियो को हम अब ये इसमें से कौन सा होगा ये हम कह नहीं सकते, लेकिन इनके तीनों के हमने प्लॉट निकाले और जो कि मैंने ट्विटर पे पोस्ट भी किए हैं, शायद आप सबने देखे हों। उससे यही निकल के आता है कि अगर नया म्यूटेंट नहीं आएगा तो तीसरी लहर एक रिप, छोटी सी रिपल रहेगी, वो अगर अक्टूबर नवंबर में कुछ केसेस बढ़ेंगे और फिर नीचे आ जाएंगे। और यदि नया म्यूटेंट आता है अगस्त तक, तब तीसरी लहर थोड़ी बढ़ेगी और हमारा अंदाज है कि डेढ़ लाख इन्फेक्शन प्रतिदिन लगभग हो सकते हैं, लेकिन वो तब भी दूसरी लहर के मुकाबले काफ़ी कम रहेगी और पहली लहर के बराबर लगभग लगभग होगी।
जी मनिंद्र जी, आ, आ, ये जो अनुमान है, अगर आप हमें थोड़ा सा इसके पीछे की जो साइंस है थोड़ा सा बता सके, किस तरह से इसका अनुमान लगाया जाता है, क्या-क्या चीजें आप लोग इसका पहले दिमाग में रखते हैं और किन किन आधार पर इस तरह की गणना की जा सकती है?
जी, आ, हमारे मॉडल में दो मुख्य पैरामीटर हैं जिसके द्वारा ये पता चलता है कि संक्रमण कितनी तेजी से फैल रहा है। एक पैरामीटर जिसको कहते हैं कॉन्टैक्ट रेट, ये पैरामीटर ये नापता है कि एक दिन में एक संक्रमित व्यक्ति कितने और लोगों को संक्रमित कर रहा है। तो कॉन्टैक्ट रेट की वैल्यू घटती बढ़ती रहती है। जैसे जब लॉकडाउन लग जाता है तो इसकी वैल्यू कम हो जाती है क्योंकि लोगों को मिलने की संभावना कम होती है। यदि लॉकडाउन एकदम खुल गया, लोग एकदम फ्रीली चलने लगे तो उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। कोई नया म्यूटेंट जो ज़्यादा, जैसे डेल्टा म्यूटेंट आया ज़्यादा संक्रमित करने वाला, तो भी उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। और दूसरा पैरामीटर है रीच पैरामीटर। ये नापता है कि इस समय कितनी प्रतिशत जनसंख्या के ऊपर संक्रमण एक्टिव है। तो इसकी वैल्यू लगभग बढ़ती ही रहती है, लेकिन आ, इसमें हमने पाया कि जब जैसे वैक्सीनेशन हो रहा है, जिस व्यक्ति का वैक्सीनेशन हुआ वो इम्यून हो गया बिना संक्रमित हुए, तो वो एक प्रकार से हम उसको देख सकते हैं कि वो जो जो संक्रमण जिन लोगों के ऊपर एक्टिव है इस समय, उनमें से जो वैक्सीनेट हो गए लोग, वो उसके वैक्सीनेशन जो संक्रमण है उसके प्रभाव से बाहर निकल गए। तो जनसंख्या जिसके ऊपर संक्रमण एक्टिव है वो कम हो गई, तो इसकी वजह से वो जो रीच पैरामीटर है वो कम भी हो जाएगा, हो सकता है। तो ये आ, सारी गणनाएं हमने करी। जैसे अब मैंने बताया कि हर महीने का हमें वैक्सीनेशन का डेटा उपलब्ध है, तो उससे हमने कैलकुलेट किया कि वो एक महीने का वैक्सीनेशन रीच को कितना कम करेगा। उसी प्रकार से जो इम्यूनिटी लॉस होता है किसी का, जो संक्रमित हो के रिकवर हो गया, उसमें इम्यूनिटी आ गई, लेकिन कुछ समय बाद इम्यूनिटी समाप्त हो गई, तो वो हम एक प्रकार से देख सकते हैं कि वो रीच को बढ़ा रहा है। तो उसके उसका भी हमने अंदाज लगाया और उस उससे हर एक महीने रीच कितना बढ़ेगा उसके द्वारा वो भी हमने कैलकुलेट किया। तो ये दोनों, एक घटा रहा है रीच को, एक बढ़ा रहा है रीच को, तो हर महीने उसका कितना नेट इफेक्ट हुआ आगे भविष्य में वो हमने कैलकुलेट किया। और जो कॉन्टैक्ट रेट पैरामीटर है उसकी वैल्यू जब डेल्टा वेरिएंट मार्च में पूरी तेज़ी से फैल रहा था तो भारत के लिए दशमलव चार तक पहुंच गई थी और अभी लॉकडाउन जो हुआ उसके बाद दशमलव दो के आसपास तक आ चुकी है। तो अब जैसे लॉकडाउन खुल रहा है तो हमने मान लिया कि ये वापस दशमलव चार तक अगस्त तक पहुंच जाएगी और यदि कोई नया म्यूटेंट आता है तो दशमलव चार के बजाय दशमलव पाँच तक पहुंच जाएगी। तो ये हमने भविष्य में जो पैरामीटर की वैल्यू जो दो मुख्य हैं उनको हमने इस प्रकार से अंदाज करके कैलकुलेट किया और जब इन दोनों पैरामीटर की भविष्य की वैल्यू आ गई तो फिर हमारे मॉडल में ये बहुत ही आसान हो गया कि किस प्रकार से आगे ये संक्रमण फैलेगा।
जी मनिंद्र जी, ये जो Delta Plus Variant है, क्या आ, आप लोगों के अनुमान के मुताबिक यही तीसरी लहर की वजह बन सकता है या फिर कोई और नया वेरिएंट आ सकता है?
जी, Delta Plus Variant दिखता नहीं कि इसमें डेल्टा से ज़्यादा संक्रमित करने की क्षमता है जो अभी तक स्टडीज़ हुई हैं और हमारा भी अपना आकलन है अपने मॉडल के द्वारा कि Delta Plus जहाँ पे है वहाँ पे जो कॉन्टैक्ट रेट बढ़ा नहीं है, जिसका अर्थ यह है कि ये ज़्यादा तेज़ी से संक्रमित नहीं कर रहा है। जिस प्रकार डेल्टा है उसी प्रकार से Delta Plus है।
तो
इसमें थोड़ा इम्यून स्केप प्रॉपर्टी ज़्यादा है। जी
जी जी बताइए सर, जी आप जो बता रहे हो।
हाँ, तो इसमें थोड़ा इम्यून स्केप प्रॉपर्टी अधिक है, जैसे जिसको कह सकते हैं कि जो पहले संक्रमित होकर इम्यून हो चुके थे आ, वो फिर से संक्रमित होने की संभावना थोड़ी बढ़ जाती है Delta Plus के द्वारा। उनको
अच्छा, इसको थोड़ा सा डॉक्टर प्रोफेसर साहब, मैं चाह रहा था कि थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर दें। जो लोग, आपका कहना है मतलब जो लोग पहले संक्रमित हो चुके हैं उनको दोबारा से संक्रमण होने की आशंका ज्यादा है या उनको कम है आशंका?
उनको आशंका कम है, लेकिन शून्य नहीं होती उसकी संभावना। आ, कुछ प्रतिशत रहते हैं जिनको कि संक्रमण हो सकता है, ये प्रतिशत ज़्यादा नहीं है, बीस प्रतिशत मान सकते हैं अधिक से अधिक। जैसे अलग अलग स्टडीज जो जिसको मैंने कहा हुई हैं पूरे दे दुनिया भर में, 10 से 20 प्रतिशत अंदाजन लगाया गया है कि इतने लोगों में इम्यूनिटी समाप्त हो जाती है, तो जिससे कि वो फिर से संक्रमित होने की संभावना बनी रहती है।
जी, तो मनीष जी, अगर मोटा मोटा देखें तो कौन ऐसे लोग हो सकते हैं, कौन सा ऐसा वर्ग हो सकता है जिसको आने वाली लहरों में ज्यादा खतरा हो सकता है?
ये वर्ग वही है जो शुरू से रहा है, जिनके कोमॉर्बिडिटी है और जिन्होंने वैक्सीनेशन नहीं करवाया है या उनको पहले संक्रमण नहीं हुआ है, ये वर्ग सबसे अधिक संभावना है इनको संक्रमण। और संक्रमण में भी दो प्रकार के होते हैं। एक संक्रमण ऐसा होता है कि थोड़ा एसिम्टोमेटिक या माइल्डली सिम्टोमेटिक, थोड़ा बहुत खांसी जुकाम बुखार होके चला जाता है। और दूसरा होता है जो ज़्यादा तबीयत खराब हो जाती है और हॉस्पिटल जाना पड़ता है, ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो उस प्रकार का संक्रमण जो कोमॉर्बिडिटी वाले हैं वो देखा गया है कि उनको संभावना बहुत रहती है। बीच में मीडिया में आई थी रिपोर्ट्स कि बच्चों को तीसरी लहर में ज़्यादा प्रभाव होगा, लेकिन ये जो अभी तक की स्टडीज़ आई हैं उसमें ये पाया गया है कि जितने, एक तो बच्चे काफ़ी संक्रमित अभी तक हो चुके हैं, जैसे मुंबई में अभी स्टडी आई थी कि 50% बच्चों में संक्रमण आ चुका है, लेकिन ये पाया गया कि बच्चों में इम्यूनिटी बहुत, या उसको कहें कि उनमें शरीर में स्ट्रेंथ बहुत होती है, तो उनको जो संक्रमण होता है वो माइल्ड ही होता है लगभग लगभग सबको। तो इसलिए उनकी तरफ से बहुत अधिक चिंतित होने की आवश्यकता नहीं दिखती।
जी मणिंद्र जी, अब तो लगातार वैक्सीन भी लोग लगा रहे हैं,
जी।
तो आपको लगता है कि जो लोग वैक्सीन लगवा चुके हैं और जिनको एक बार कोरोना का संक्रमण हो भी चुका है, उन लोगों को तो बहुत कम चांसेस होंगे?
जी हाँ, जो वैक्सीन लगा चुके हैं उनको आ, कुछ को संक्रमण हो सकता है, ये स्टडीज में आया है, लेकिन उनमें किसी में भी ऐसा नहीं आया पाया गया, कुछ रेयर केसेस को छोड़ दें, कि संक्रमण तेज हो। तो वैक्सीन लगाने के बाद एक आप एक बात में निश्चिंतता आ सकती है कि भाई यदि संक्रमण होगा भी तो माइल्ड या एसिम्टोमेटिक होगा, उससे कोई अधिक परेशानी नहीं होगी। तो इसलिए वैक्सीनेशन एक बहुत अच्छा हमारे पास उपाय है इस संक्रमण से आगे जाने का।
जी।
अनफॉर्चुनेटली कुछ लोग अभी भी इसके बारे में भ्रम या तो उनको है या भ्रम फैला रहे हैं कि वैक्सीन से फ़ायदा नहीं होगा या वैक्सीन से नुकसान होगा। मैं आशा करता हूं कि इस प्रकार के भ्रम में लोग ना आए और सब जब भी मौका लगे वैक्सीन अवश्य लगवाएं।
जी मनिंद्र जी, क्या आने वाले समय में, अभी तो तीसरी लहर की लोग बात कर रहे हैं, क्या और भी लहरें आ सकती हैं? क्या ये लहर इसी तरह से एक एक करके आती रहेंगी या फिर कहीं पर लगाम भी लगेगी? इसको लेकर अभी कुछ कहा जा सकता है क्या?
देखिए नहीं, देखिए, एक कहा जा सकता है और ये कहा जा सकता है कि इस प्रकार की लहरें आती रहेंगी। कोरोना वायरस अब कहीं जाने वाला नहीं है, वो हमारे बीच ही रहेगा। लेकिन जो हमारा प्रयास होना चाहिए और वही उस तरफ वैक्सीनेशन के द्वारा हम जा रहे हैं कि आ, ये सीजनल फ्लू जैसा बन जाए। भाई सीजनल फ्लू है उसकी भी लहर हर साल आती है जाड़ों में, लोग आते हैं, खांसी जुकाम होता है, बुखार होता है, ठीक हो जाते हैं, खत्म हो जाता है। उसी प्रकार हमारा उद्देश्य होना चाहिए कोरोना भी वैसा ही बन जाए, लहरें आए जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन उसका असर बस इतना ही हो कि खांसी जुकाम बुखार थोड़ा रहे और फिर ठीक हो जाए। जैसा कि अगर आप देखें इस समय यूनाइटेड किंगडम में कहने को तो बहुत बड़ी लहर आई हुई है, रोज करीब 25-30 हजार नए केसेस आ रहे हैं, लेकिन लगभग लगभग सारे केसेस जो हैं वो माइल्डली सिम्टोमेटिक हैं, जिसमें कि कोई विशेष आवश्यकता नहीं है इलाज करने की। उनकी नंबर ऑफ डेथ्स आप देखें, तीस हजार केस हैं रोज के और 10-12 डेथ्स हो रही हैं। तो उसका बेसिकली वो उधर ही पहुंच रहे हैं कि वो नंबर ऑफ केसेस की चिंता करना छोड़ देंगे। और यही अभी सिंगापुर ने भी डिक्लेयर किया है कि वो डेली केसेस के बारे में अब सोचना ही छोड़ देंगे, रिपोर्ट करना छोड़ देंगे, क्योंकि उसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी। जब हमें ये एक पक्का हो जाएगा कि भाई अगर संक्रमण होगा भी तो थोड़ा बहुत होगा, उससे कोई खास अंतर नहीं पड़ेगा।
मनिंद्र जी, लेकिन मेरे ख्याल से जो बातें आपने बताई उसमें सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि अगर हम लोग जो कोरोना को लेकर के जो सेफ्टी है उसका ध्यान रखते हैं, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का ध्यान रखते हैं और वैक्सीन लगवाते हैं, तो उसमें चांसेस कम है कि तीसरी लहर आएगी या अगर आएगी भी तो ज्यादा खतरनाक होगी।
जी बिल्कुल, वैक्सीनेशन करें हम, और कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर ये इसलिए आवश्यक है कि आप अपने को और अपने परिवार को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो उसलिए वो भी उस तरफ भी ध्यान रखें। इसके बाद तीसरी लहर का कोई विशेष असर मुझे नहीं दिखता होने वाला।
बहुत बहुत धन्यवाद मणिंद्र जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये अहम जानकारियां साझा करने के लिए। तो आज CoronaKoHaranaHai कि इस एपिसोड में इतना ही। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे। तब तक विज्ञान से जुड़ी विश्वसनीय जानकारियों के लिए आप देखते रहिए India Science. नमस्कार।
नमस्कार।